हाय गाइस, तो कैसे हैं आप? तो कैसे चल रही है आपकी दिवाली की तैयारी? कमेंट करके बताइए। और अब बनाएंगे हम शंकर पारे। तो ये शंकर पारे इतने मस्त बने हैं ना कि आप यकीन नहीं करोगे कि आपने घर पर बनाए हैं, बिल्कुल halwai jaise ही हम बनाएंगे। तो चलिए अब लेते हैं दो catori maida। तो इसे मैंने अच्छे से छान लिया है। तो आप जो भी चीज़ें लीजिए इसके अंदर डालने के लिए छान कर लीजिएगा। तो इसको हमने अच्छे से छान कर दो catori मैदे को ले लिया है। अब इसमें हमें ghee डालना है, मोयन जो बोलते हैं ना कि हम गर्म करके जो डालते हैं, तो उसमें हमें डालना है ghee वन फोर्थ, यानी दो catori हमने maida लिया है तो उसका वन फोर्थ भाग हमें ghee लेना है। तो मैंने वन फोर्थ catori ghee लिया है। अब उसमें उसे हमें अच्छे से गर्म करना है, इतना गर्म करना है, बहुत गर्म, एकदम कड़क। चलो उसे हम गर्म करने के लिए रख देते हैं। अब डालेंगे थोड़ा सा एक pinch इतना नमक, बिल्कुल चुटकी भर। अब इसे हम अच्छे से मिला देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद अब इस मैदे को इस तरह से फैलाइए। और अब हमारा ghee गर्म हो चुका है, तो चलिए उसे लाते हैं। देखिए इतना गर्म होना चाहिए। और गरम गरम ghee इसके अंदर डाल दीजिए और फटाफट इस तरह से इसको मिला दीजिए, बिल्कुल ऐसे ही। तो याद रखिए हमें गरम ghee ही मिलाना है, ठंडा बिल्कुल भी नहीं। तो इस तरह से मिलाने के बाद अब हाथों से मिलाएंगे। अच्छे से हमें इसे हाथों से मसलना है। तो दोनों हाथों की सहायता से इसे अच्छे से मसलिए, बिल्कुल अच्छे से मसलना है बहुत। और कुछ देर तक मसलिए, यानी दो मिनट तक तो मसलना ही मसलना है। अगर शंकर पारे आपको बिल्कुल मार्केट जैसे बनाने हैं ना, तो इसके लिए थोड़ी सी मेहनत तो गाइस करना पड़ेगी। और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और ज़्यादा सामान भी नहीं है। बस अब आगे आगे हम इसमें मिलाएंगे pisi हुई chini। तो pisi हुई chini मैंने तो इसे एक catori से थोड़ा कम लिया है, आप चाहे तो एक catori डाल सकते हैं। तो बस इस तरह से इसको मिला देंगे। मैं सोच रही हूँ पूरा मिलाऊँ कि नहीं, लेकिन पूरी हम मिला देते हैं, उसमें इतना लग ही जाएगा। तो ये तो नाप है ना, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। अब बस इसी तरह से हमें इस chini को भी इसके अंदर मिला लेना है, यानी इसको अच्छे से मसल लेना है ऐसे ही। इससे क्या होगा ना, हमारे जो शंकर पारे हैं ना, एकदम मार्केट जैसे एकदम कुरकुरे भी बनेंगे और सॉफ्ट भी बनेंगे, यानी इसे हमारे घर के बच्चे बुजुर्ग सब खा सकेंगे। तो त्योहार का समय है गाइस, सबने खाना चाहिए। हमारे बुजुर्ग कभी-कभी दांतों की वजह से नहीं खा पाते ना, वो भी खा पाएंगे। आप एक बार बनाकर ट्राई तो कीजिए। अब देखिए इसे चेक कैसे करेंगे कि हमने जो बिल्कुल जो डाला है सब सही है। तो इस तरह से हाथों में इसका इस तरह से लड्डू के जैसा बनना चाहिए और इस तरह से टूटना भी चाहिए। तो आप समझ जाइए कि हमने जो डाला है बिल्कुल सही डाला है। अब लेंगे आधा catori dhudh, और आधा catori दूध को भी हम थोड़ा-थोड़ा करके मिलाएंगे, एक साथ नहीं मिलाना है। तो बस इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करते हुए और इसको हमें आटे की तरह गूंथना है।
इस तरह से बस थोड़ा थोड़ा करके डालते जाइए और हाथों से अच्छे से मिलाते जाइए। तो इसमें हमें आधा कटोरी दूध लग जाता है। आप चाहे तो इसकी जगह पानी भी ले सकते हैं, लेकिन दूध से क्या है ना, शंकर पारों का स्वाद बहुत अच्छा आता है। वैसे अगर ना हो तो आप पानी लीजिएगा, तो पानी भी हमको आधा कटोरी ही लेना है। तो बस अब इस तरह से हम सारे दूध को मिला लिए हैं। अब इसको अच्छे से मसल के अच्छे से इसका हम डो की तरह बना लेंगे। अब इसमें हमें और कुछ ज़्यादा डालने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरह से हाथों से कस करके मस, मसल मसल के इसको हम आटे की तरह डो जैसे हम लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हम बस अब इस तरह से मसलने के बाद अब इसे हम ढक कर आधे घंटे के लिए रख देंगे। तो चलिए इसे हम ढक कर आधे घंटे के लिए रख देते हैं। अब आपको आगे का बाद में बताएंगे। तो बस अब देखिए आधे घंटे के बाद अब हमारा आटा है जो सेट हो चुका है। तो चलिए अब इसकी पिटाई अच्छे से करते हैं गाइस। <laughs> जी हाँ, इसकी पिटाई करनी है हमें, तभी तो हमारे शंकर पारे मार्केट जैसे बनेंगे। तो चलिए मैं प्लेटफॉर्म को साफ़ कर लेती हूँ और अब इस पर हम डालेंगे ये आटा और हम लेंगे इस तरह से आटे को डाल दीजिए। और अब देखिए जो ये कूटने वाला है ना, इसे लेंगे और इसको अच्छे से कूटेंगे। तो एक दो मिनट के लिए इसे अच्छे से कूटना है गाइस। तो देखिए इस तरह से कीजिएगा, इसी से हमारे शंकर पारों में वो जान आएगी मार्केट वाली। तो देखिए इस तरह से हम इसको अच्छे से कूट लेते हैं। आप भी कीजिएगा एक दो मिनट के लिए सिर्फ। और यह हमारे शंकर पारे इससे बहुत अच्छे से खस्ता खस्ता बनेंगे। तो इसे कूटना ज़रूरी है। तो ये एक नई ट्रिक है ना गाइस, इसको अपनाइएगा और बन, बनाने के बाद कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके शंकर पारे बिल्कुल खस्ता, कुरकुरे और टेस्टी बने ना। कमेंट ज़रूर किया कीजिएगा इस। और देखिए अब इसको कूटने के बाद थोड़ी देर इसको इस तरह से हम आटे पे पूरी ताकत से मसलेंगे। वैसे ये पूरा चिकना तो कभी नहीं होगा, आप कितना भी मसलिए ये ऐसा ही रहेगा। तो बस थोड़ी देर इसको इस, इस तरह से मसलने के बाद अब इसको हम दो भागों में डिवाइड कर देंगे, यानी उसकी हम लोइयाँ बनाएंगे और बेलेंगे। तो देखिए इसे मैंने इस तरह से दो भागों में डिवाइड कर लिया। अब इसको हम थोड़ा सा ऐसा मसल मसल के मसल मसल के कोशिश करते हैं चिकनी लोई करने की, लेकिन वो नहीं होने वाली। तो इस तरह से हमें थोड़ी ताकत से इसको मसलना है और इस तरह से हमें हाथों की सहायता से इसको अच्छे से दबा दबा के इस तरह से इसे आप बेलेंगे। तो चलिए इसको जो ये, ये जो दूसरा आटा है ना, इसे हम ढक करके साइड में रख देंगे। इसको खुला ना छोड़िएगा, वरना ये और भी ज़्यादा हवा से कड़क हो सकता है।
तो चलिए अब बेलन कहाँ है, मिल गया बेलन। तो देखिए अब बेलन से हम अच्छे से इसको बेलेंगे। हाँ, लेकिन याद रखिएगा थोड़ा मोटा मोटा बेलिएगा, क्योंकि हमारा जो शंकर पारा है वो फूल के दो गुना हो जाएगा। इतना मोटा बेलिएगा जितना आप मोटा आपको पसंद हो उस तरह से बेलिएगा। तो मैं आपको दिखाऊंगी कितना मोटा बेलना है, बाकी आप अपने हिसाब से बेल सकते हैं। तो देखिए ये जो क्रैक आ रहे हैं ना गाइस, तो ये इसकी पहचान है कि हमने जो चीज़ें इसके अंदर डाली है और जिस तरह से हमने इसको मसलन मसल के इसको हमने तैयार किया है, तो ये इसकी पहचान है कि इससे हमारे शंकर पारे बिल्कुल मार्केट जैसे खस्ता बनेंगे। तो ये क्रैक आप आ रहे हैं तो उसे डरिएगा मत, इस तरह से कट कर लीजिएगा। और अब इसको हम शंकर पारों के आकार में कट कर लेंगे। आपको जो आकार पसंद हो उस आकार में आप कट कर लीजिएगा। मैं इसको स्क्वायर में ही काट रही हूँ। तो देखिए कितने मस्त बिल्कुल नरम कट रहे हैं ना, ज़्यादा हमको मेहनत नहीं लगेगी, आराम से बन जाएंगे। और देखिए हमने इसको बेलने के लिए ना कोई आटे का इस्तेमाल किया है, ना किसी और चीज़ का, ना घी का, ना तेल का। और ये कितने मस्त बेल चुके हैं और देखो एक दूसरे को चिपक भी नहीं रहे हैं। तो यही हमारी सबसे बड़ी पहचान है गाइस, हमारे शंकर पारे बहुत अच्छे बनने वाले हैं। तो देखिए इतना मोटा मैंने बेल लिया है। अब ये फूल की इतना इससे दो गुना हो जाएगा, तो आप चाहे तो इससे भी ज़्यादा मोटा बेल सकते हैं। तो देखिए अब मैं इस तरह से अलग प्लेट में इसको ले निकाल लेती हूँ। और फिर आगे का जो दूसरा हमने रखा हुआ है ना डो, अब उसे भी हम इस तरह से बेल लेंगे। तो चलिए उसे भी बेल लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हम इसे बेल लेंगे। तो ये क्रैक अगर आते हैं ना तो आप टेंशन ना लीजिएगा, ये हमारे पहचान है कि हमने बिल्कुल जो बनाया है जैसे बनाया बिल्कुल सही बनाया है। बस इसको साइड से इस तरह से कट कर लीजिए और आकारों में अच्छे से काट लीजिएगा। इतने बढ़िया और इतने खस्ता बनते हैं ना गाइस, बहुत बढ़िया बनते हैं। हाँ, आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी आसान रेसिपी हमेशा मिलती रहे। मैं ऐसी और आसान आसान recipes लाती रहूँगी आपके लिए। तो प्लीज़ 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 लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो देखिए हमने इसे स्क्वायर आकार में काट लिया है। अब इसे अलग प्लेट में हम निकाल कर रख लेते हैं। देखिए इसी तरह से हो गया ना। अब हमारे शंकर पारे तैयार हो गए हैं। देखिए अब इसके बारी है तलने की। तो तलने के लिए मैंने कढ़ाई में घी को गरम कर लिया है और उसके अंदर हमें इसे फटाफट से डालना है गाइस, यानी एक एक करके डालेंगे तो ज़रूर, लेकिन जल्दी जल्दी डालना है ताकि जो हमारा घी है गरम वो इक्वल में हो जाए और हमारे जो शंकर पारे हैं वो एक साथ पक सके। और इसको डालने के बाद अच्छे से पहले मिला लीजिए, डाल लीजिए। और जो हमारा गैस की फ्लेम है उसको मीडियम नहीं, हाई नहीं, बिल्कुल कम रखना है, वरना आप हाई या मीडियम करेंगे ना तो वो वो ऊपर से जल जाएंगे और बीच में कच्चे रह जाएंगे। तो उसके लिए हमें इसे धीमी आंच पर ही पकाना है। तो इस तरह से हमें इस झरे की सहायता से इसे इस तरह से ही हिलाते हुए ही हमें इसे पकाना है। इसको छोड़ ना दीजिएगा, वरना ये वो जो एक जैसे रहते हैं ना शंकर पारे, वो आकार में नहीं रहेंगे। इसीलिए इसको चलाते हुए ही हमें इक्वल इसको करना है, ताकि इन शंकर पारों का रंग सारे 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 जो शंकर पारे हैं उनका रंग एक जैसा आ सके। तो इसीलिए इसे चम्मच से चलाते हुए ही हमें इसे तलना है। तो आप भी इसी तरह से तलिएगा। मैं वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं कर रही हूँ ताकि आपको पता चल सके कि हमें इस तरह से सेकने से क्या होता है। देखिए हमारे सारे शंकर पारे बिल्कुल एक जैसे दिख रहे हैं ना, ये इसी की वजह से है। इसीलिए आपको चम्मच की सहायता से इसे चलाते ही रहना है। बस दो तीन मिनट में ये हो जाते हैं। तो बस अब हम इसको निकाल लेते हैं। अब इसको निकालने के एक मिनट बाद भी इसका जो प्रोसेस है ना पकने का, वो चलता रहता है, जिससे इसका और कलर बदल सकता है, इसलिए इसे अब निकाल देंगे। तो देखिए गाइस, अब हम इसे निकाल चुके हैं। अब आगे के जो बाकी के रखे हुए हैं ना, उसे भी हमें एक एक करके एक साथ डालना है। मतलब जितना इसमें आ जाए उतने आप डाल दीजिए। और बस अभी है ना थोड़ा हमारा जो घी था वो थोड़ा मीडियम या हो चुका था, तो आप थोड़ा सा उसको गर्म कर लीजिएगा, फिर इसमें डालिएगा। और उसके जब ये डाल दीजिएगा शंकर पारे, उसके बाद गैस को बिल्कुल धीमा कर दीजिएगा और बस उसी तरह चम्मच के एक जैसा पकाइए। ऐसे ही बहुत बढ़िया, बहुत खस्ता बनते हैं। तो ये हलवाई की ट्रिक है, इसे ज़रूर अपनाइए और बस halwai jaise Sankar pare घर पर बनाइए और बस खाइए, मस्त रहिए। और हाँ, वीडियो पसंद आ रहा है ना तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा चैनल पर नए हैं तो, है ना। और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। तो देखिए अब इसका आवाज़ सुनिए, देखा है कितने कुरकुरे मस्त खस्ता बने हैं। और आपको है ना मैं तोड़ कर भी दिखाऊंगी। तो देखिए इनका आवाज़ सुनिए कितना बढ़िया आ रहा है ना। तो चलिए एक आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगी इसको तोड़ने में, तुरंत टूट गए देखिए। और अब मैं आपको ये खा कर भी बताऊंगी और इसका आवाज़ सुनिएगा आप, देखिए है ना खस्ता कुरकुरे। तो बनाइए आप भी और इसी तरह की recipes, आसान recipes को आगे भी देखते रहिएगा। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं।
तो इसे हमने इस तरह से सर्व किया है। तो ये हो गई हमारे शंकर पारे की रेसिपी तैयार। पिछली वीडियो में मैंने सेव की रेसिपी डाली थी, अब आगे हम और भी डालेंगे दिवाली पर जो हम बनाते हैं, नमकीन, मिठाइयाँ, चूड़ा, ये सारे हम वीडियो डालेंगे। आप सब्सक्राइब करके रखिएगा, आपको हर रेसिपी मिलेगी। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.